नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UPSC हिंदी के स्टडी प्लेटफॉर्म में। 108 दिन की फ्री सीरीज़ चल रही है यूपीपीसीएस को टारगेट करके, उसी में हम लोग History का लेक्चर देख रहे हैं। लेक्चर शुरू करते हैं हम लोग, जितना भी मैंने पोर्शन पढ़ाया है उसमें से कुछ प्रश्न पूछने के साथ। तो पहला प्रश्न है आपके सामने कि रेलवे बोर्ड का गठन किस गवर्नर जनरल के समय में हुआ था। आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा। एकमात्र गवर्नर जनरल जो कि यहूदी था उसका नाम आप लोगों को बताना है। गांधी जी की हत्या के समय भारत में कौन गवर्नर जनरल था उसका नाम बताना है। गदर समाचार पत्र किस स्थान से निकलता था तथा किस भाषा में प्रकाशित किया जाता था। आप सारी भाषाएं भी बता सकते हैं या जो भी भाषा सबसे पहले आपको दिमाग में आ रही होगी उसका आंसर कर सकते हैं। गदर जो संस्था है, गदर संस्था या गदर पार्टी, उसका संस्थापक कौन था, उनके नाम आप लोगों को लिखने हैं। सोम प्रकाश जो अखबार है जिसके ऊपर आपका वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लागू हुआ था, उसके संस्थापक कौन थे और अल हिलाल किसकी पत्रिका है। ठीक है, तो ये कुछ प्रश्न आपसे मैंने पूछे हैं, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में करिएगा। स्टार्ट करते हैं एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन के साथ। हमने देखा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद हमने बहुत सारे जनजातीय आंदोलन भी देखे जो कि अठारह सौ सत्तावन से पहले के थे। उसके बाद हमने पत्र पत्रिकाओं, प्रेस से संबंधित एक खंड देखा। आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो धार्मिक और सामाजिक आंदोलनों की करने वाले हैं कि भारत की आज़ादी में धार्मिक और सामाजिक आंदोलन ने भी एक बड़ा योगदान दिया, जिसमें राजा राम मोहन राय को हम लोग अग्रदूत की भूमिका में मान सकते हैं। वो अठारह सौ पंद्रह के आसपास राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना की और अठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्म सभा, ब्रह्म समाज की स्थापना की। ठीक है, ब्रह्म सभा जो कि बाद में ब्रह्म समाज बन गया। आपको बता दूं कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि देकर के अकबर टू, जो तात्कालीन मुगल शासक था, वो ब्रिटिश सम्राट के दरबार में भेजता है अपनी पेंशन को बढ़ाने की मांग लेकर के। इसके बाद हम लोग फर्दर देखेंगे कि स्वामी विवेकानंद, जो कि यहाँ नोट्स में भी लिखा हुआ है, लिखी सारी चीज़ें हैं बट आगे पीछे होंगी। ठीक है, तो स्वामी विवेकानंद जिनके गुरु हैं रामकृष्ण परमहंस, तो स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण परमहंस का नाम भी ऊंचा किया, उनके आदर्शों पर चले और अठारह सौ तिरानवे में वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन, जिसको विश्व धर्म कांग्रेस कहते हैं, वहाँ पर इन्होंने पार्ट किया जो कि शिकागो में हुई और वहाँ पर भारत का परचम लहराया। तो कभी-कभी पूछता है कि वहाँ पर जब गए तो ये पहले विश्व धर्म सभा जो है वो कहाँ आयोजित हुई, तो शिकागो में आयोजित होती है, तथा उन्होंने पहले जो वर्ड्स हैं उसको क्या बोला, तो ये आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताओगे कि जो फर्स्ट वर्ड बोला विवेकानंद ने वो क्या थे। आगे है कि सुभाष चंद्र बोस ने आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता कहा है स्वामी विवेकानंद को। राजा राम मोहन राय के बारे में मैंने बता दिया, जो पॉइंट नहीं बताया वो है कि ब्रिस्टल में इनकी समाधि है, इंग्लैंड में इनकी डेथ हुई थी 1833 ईस्वी में। इन्हें बहुत सारा टाइटल दिया गया, जैसे इन्हें युगदूत कहा जाता है, प्रथम आधुनिक पुरुष कहा जाता है, अतीत और भविष्य के मध्य सेतु भी कहा जाता है। ये सारी चीज़ें प्रीवियस ईयर में पूछी गई हैं और आप लोगों के examination के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें तीन डेट लाइन दिया हुआ है कि 1815 में आत्मीय सभा, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, 1828 में ब्रह्म समाज या वही बाद में ब्रह्म सभा था, और अठारह सौ उनतालीस में तत्वबोधिनी सभा इनकी मदद से या मतलब इनके आदर्शों पर खोली गई। बात करते हैं दयानंद सरस्वती की, तो दयानंद सरस्वती के बचपन का नाम मूल शंकर है, काठियावाड़ गुजरात में ये पैदा हुए थे और दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की। साथ ही सत्यार्थ प्रकाश 1875 में एक बुक लिखी। उनका नारा था कि वेदों की ओर लौटो, मूर्ति पूजा का विरोध करते थे। और एक बहुत अच्छी टाइटल इनको मिलती है कि Martin Luther King of India, तो Martin Luther King of India की इनको एक और टाइटल से नवाजा गया। बात आती है प्रार्थना समाज की, तो प्रार्थना समाज का डायरेक्टली ईयर पूछता है और ये पूछता है कि संस्थापक कौन थे। तो प्रार्थना समाज के संस्थापक हैं केशव चंद्र सेन। फिर अठारह सौ सड़सठ में ये आई थी। गोविंद रानाडे इससे जुड़ते हैं अठारह सौ उनहत्तर में, तो दोनों लोग ही इससे जुड़े हुए हैं। पश्चिम भारत में सांस्कृतिक पुनर्जागरण के अग्रदूत गोविंद रानाडे को कहा जाता है, तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रखेंगे। फिर आता है देव समाज। देव समाज अठारह सौ सत्तासी में आता है, जिसके संस्थापक हैं Shiv Narayan Agnihotri. Servants of India Society directly year पूछा गया है कई वर्ष, 1905 में आई थी गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। Gopal Krishna Gokhale Indian National Congress का जो इक्कीसवां सेशन था बनारस में हुआ था 1805 में, उसकी अध्यक्षता किए थे और ये पॉलिटिकल गुरु भी थे गांधी जी के। अच्छा, आपको बताना है कि गोपाल कृष्ण गोखले का गुरु कौन था। गोपाल कृष्ण गोखले का गुरु कौन था, ठीक है। ये गांधी जी के पॉलिटिकल यानी कि राजनीतिक गुरु माने जाते हैं। इन्होंने ही सुझाव दिया था, जब गांधी जी साउथ अफ्रीका से आते हैं तो ये सुझाव देते हैं गांधी जी को कि आप भारत में एक बार संपूर्ण भ्रमण करिए, उसके बाद अपनी पॉलिटिक्स स्टार्ट करिए। फिर आता है बहुजन समाज। तो बहुजन समाज प्रभावित होकर के खोला गया ज्योतिबा फूले के जो आदर्श हैं उन, उनसे, जिसे मुकुंद राव पाटिल और शंकर राव जाधव ने खोला था। फिर अगला यहाँ पर देखते हैं हम लोग कि दारुल उलूम के विषय में कई बार प्रश्न पूछा हुआ है, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, प्रीवियस ईयर प्रश्न आता है इससे। अठारह सौ छाछठ में दारुल उलूम खोला देवबंद में और मौलाना हुसैन अहमद इससे रिलेटेड है।
फिर हमने क्या ब्रीफ करना है, अगला है कि 1873 में सत्यशोधक समाज आया ज्योतिबा फूले के प्रयास के द्वारा स्थापना की सत्यशोधक समाज की। ये माली के घर जन्मे व्यक्ति थे। गुलामगिरी नामक ये बुक लिखते हैं और पाखंडी ब्राह्मणों के विरुद्ध इनका आंदोलन चलता है। ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि पाखंडी ब्राह्मणों के विरुद्ध इनका आंदोलन चलता है ज्योतिबा फूले जी का। ठीक है, examination के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है ज्योतिबा फूले। अगला आता है धर्म सभा राधाकांत देव के द्वारा 1830 में स्टेब्लिश की गई बंगाल में। 1861 में राधा स्वामी सत्संग आंदोलन हुआ आगरा में, जो कि स्टार्ट किया गया महाजन अथवा बैंकर तुलसी राम के द्वारा, जिन्हें शिवदयाल साहब भी कहा जाता है। लोकहितवादी किसे कहते थे, डायरेक्टली examination में पूछता है, तो हरि गोपाल देशमुख को लोकहितवादी कहते थे, जो कि पेशे से न्यायाधीश थे। विडो रीमैरिज एसोसिएशन 1850 में विष्णु परशुराम शास्त्री पंडित के द्वारा लाया जाता है। और अगला है कि पारसी समाज सुधारक बी एम मालाबारी हैं, जो कि बाल विवाह, विधवा विवाह, एज ऑफ कंसेंट 1891 इन्हीं के प्रयास से आया था। ये चीज़ें जाननी है कि पारसी समाज सुधारक कौन है, तो बी एम मालाबारी का नाम आता है। एज ऑफ कंसेंट इन्हीं के प्रयासों से अठारह सौ इक्यानवे में आता है। एज ऑफ कंसेंट क्या होता है कि मतलब किसी का जब कंसेंट रहेगा, यानी कि विवाह की उम्र से रिलेटेड एज जो है निर्धारित करने का जो काम किया वो बी एम मालाबारी के द्वारा किया गया है, उन्हीं के प्रयासों से। चलिए अब नोट्स में देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। नोट्स एग्जैक्टली नहीं पढ़ेंगे, टेक्स्ट स्किप करके पढ़ेंगे, जितनी चीज़ें महत्वपूर्ण होंगी उतनी चीज़ें हम लोग पढ़ते जाएंगे। चलिए <clears throat> 19वीं शताब्दी के सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलनों में भारत के आधुनिक इतिहास में विशेष योगदान है। सबसे बड़ी बात कि ये जो धार्मिक और सामाजिक आंदोलन हुआ ये मध्यम वर्गीय या बुद्धिजीवी वर्गीय के द्वारा किया गया, लेकिन जो निर्धन वर्ग था, सर्वहारा था या सर्वसाधारण था, वो लोग इसमें अप्रभावित रहे, यानी कि उन लोगों ने बहुत पार्टिसिपेट नहीं किया। इसमें कौन प्रभावित रहा, तो बुद्धिजीवी हो गए, नगरीय उच्च जातियां हो गई और उदार रजवाड़े जो थे वो लोग इससे प्रभावित ज़्यादा दिखे। राजा राम मोहन राय जो है पहले भारतीय थे जिन्होंने समाज में व्याप्त जो बुराइयां थी उनके विरोध में आंदोलन को चलाया। उनके नवीन विचार थे उनके, वो पुनर्जागरण के पिता कहे जाते हैं। और वो साथ ही जो आंग्ल शिक्षा है या आंग्ल इंग्लिश कल्चर है उसके उदार जो व्यूज़ थे या उसका जो उदार पक्ष था उसको एक्सेप्ट करने के पक्षधर थे। ठीक है, इसीलिए इन्हें राष्ट्रवाद का पैगंबर, भारतीय पुनर्जागरण का पिता, अतीत और भविष्य के मध्य सेतु, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक, आधुनिक भारत का पिता और युगदूत कहा गया है। तो डायरेक्टली आंसर क्वेश्चन पूछता है, इससे बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो इसको जरा भी स्किप नहीं करेंगे। पी वाई क्यू करेंगे आप लोग तो आपको समझ में आ जाएगा। घटना चक्र का पी वाई क्यू आप लोग करते रहिए साथ में। एकेश्वरवादी मत का प्रचार करने के लिए 1815 में इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की। तो एक चीज़ हो गया कि एकेश्वरवादी मत का प्रचार, ठीक है। ब्रह्म सभा की स्थापना की थी 1828 में और इसी का नाम बदलता है और ब्रह्म समाज हो जाता है, जो आप लोग जानते होंगे। देवेंद्रनाथ टैगोर राजा राम मोहन राय के विचारों से प्रभावित थे और अठारह सौ उनतालीस में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किए थे, ठीक है। तो जैसा मैं आपको बताया था कि तत्वबोधिनी सभा स्थापना कर रहे हैं देवेंद्रनाथ टैगोर, जो कि रविन्द्रनाथ टैगोर के पिताजी हैं, लेकिन ये प्रभावित किससे हैं? राजा राम मोहन राय से प्रभावित हैं। हिंदू धर्म का अगर पहला सुधार आंदोलन की बात की जाए तो ब्रह्म समाज, जो कि 1828 में आया, उसी को मानते हैं और इस पर जो है पाश्चात्य सभ्यता का बहुत ज़्यादा प्रभाव था। इनको मुगल बादशाह अकबर भेजा था ब्रिटिश सम्राट विलियम चतुर्थ के दरबार में अपना दूत बना करके। किस बात से रिलेट, रिलेशन में भेजा था? तो जो उसको पेंशन मिलती थी उसकी मात्रा बढ़ाने के लिए, बातचीत करने के लिए इनको भेजा हुआ था। इंग्लैंड के ब्रिस्टल में इनकी मृत्यु होती है, बात याद रखनी है, 1833 में, ठीक है। और वहीं पर उनकी क्या बनाई गई है? टूम्ब या समाधि बनाई गई है, ठीक है। कुछ लोग टॉम्ब भी कहते हैं, टूम बोला जाता है, ठीक है। तो टूम या समाधि वहाँ बनाई गई है। राजा राम मोहन राय अंग्रेजी शिक्षा के पक्षधर थे, आपको समझ में ही आ गया होगा, मैंने पहले भी बताया है कि मिरातुल अखबार निकालते थे और एकेश्वरवादियों के लिए उपहार करके बुक भी लिखी थी इन्होंने, ठीक है। और भी कई भाषाओं के जानकार थे, जैसे इन्हें फ़ारसी आती थी, उर्दू आती थी, हिंदी आती थी, इंग्लिश आती थी और भी अन्य भाषाएं भी आती थी। उनके अनुसार एक उदारवादी पाश्चात्य शिक्षा, जो भी वेस्टर्न कल्चर है, अगर वो थोड़ी सी लिबरल हो, उदारवादी हो, तो उसके अज्ञान के अंधकार से हमें निकाल सकती है, वही हमें अज्ञान के अंधकार से निकाल सकती है और भारतीयों को देश के प्रशासन में भाग दिला सकती है। मतलब अगर इंग्लिश नहीं आएगी तो आपको प्रशासन में भाग कभी नहीं मिलेगा। तो ये इस बात के भी पक्षधर थे कि इंग्लिश शिक्षा भी आनी चाहिए। मूर्ति पूजा, बाल विवाह और सती प्रथा जैसी सामाजिक कुरीतियों का विरोध किया। तो एक बात याद रखनी है कि मूर्ति पूजा का विरोध किया, जो कि दयानंद सरस्वती भी आपको विरोध करते हुए दिख जाएंगे। रामकृष्ण परमहंस इस बात पर जोर दिया कि ईश्वर के, अब रामकृष्ण परमहंस के बारे में यहाँ से बात स्टार्ट हो रही है, ठीक है। चलिए, तो रामकृष्ण परमहंस के बारे में क्या क्या स्टार्ट हो रही है कि ये जोर देते हैं कि ईश्वर तक अगर पहुंचना है तो बहुत सारे मार्ग हो सकते हैं, लेकिन किसी भी मार्ग से पूजोगे परमात्मा क्या है, एक ही परमात्मा की आराधना करते हुए सभी धर्मों में पूजा विधि जो है वो अपने ईश्वर की खोज के लिए बनाई गई है, ठीक है, जिसे पाने के लिए सभी धर्मावलंबी अपने मार्ग से गंतव्य का, अपने अपने मार्ग से उस गंतव्य का ध्यान करते हैं। कहने का मतलब कि सपोज करो कि यहाँ पर मेन जो एम है या लक्ष्य है यहाँ पहुँचना है, ठीक है। अब आप इसको पहुँचने के लिए चाहे यहाँ से स्टार्ट करो, यहाँ से स्टार्ट करो, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, जितने भी धर्म है कहीं से स्टार्ट करो, चाहे जैसे भी घूम के जाना चाहो, लेकिन पहुँचोगे वहीं, ठीक।
ठीक है, तो यही ये कहते हैं। बेसिक सी चीज़ आपको समझा रहा हूँ, कोई बात नहीं। कह रहा है कि इनकी जो शिक्षाएं हैं उसको साकार कौन करता है, तो स्वामी विवेकानंद करते हैं, जो इनके शिष्य बनते हैं। साधारण भाषा में इन्होंने इनकी जो भी दी हुई शिक्षाएं थी उसका वर्णन किया और इन्होंने नवीन हिंदू धर्म, जिसे नियो हिंदुज्म भी कहते हैं, इसके प्रचारक के रूप में उभरे। तो अगर आपसे पूछा जाए कि नियो हिंदुज्म के प्रचारक के रूप में या नियो हिंदुज्म स्टार्ट करने में सबसे ज़्यादा योगदान किसका है, तो स्वामी विवेकानंद का योगदान है। शिकागो जाते हैं अठारह सौ तिरानवे में, ईयर भी इंपॉर्टेंट है और स्थान भी इंपॉर्टेंट है। शिकागो कहाँ पड़ता है? अमेरिका में पड़ता है, नॉर्थ अमेरिका में, जहाँ वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन यानी कि विश्व धर्म संसद या सम्मेलन में भाग लेते हैं और भाषण, तो अपना सुप्रसिद्ध भाषण दिया। सुभाष चंद्र बोस ने इनके बारे में कहा कि जहाँ तक बंगाल का संबंध है, विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता कह सकते हैं। ठीक है, फिर रामकृष्ण मिशन की बात आती है तो स्वामी विवेकानंद ने यह भी ईयर पूछता है कि कब स्थापित किया, तो अठारह सौ संतानवे में स्थापित किया। पंजीकरण कराया उन्नीस सौ नौ में, ये चीज़ें नहीं पूछती हैं। अठारह सौ संतानवे में स्थापित किया, ये चीज़ें पूछती हैं। और कहाँ पर स्थापित किया, मुख्यालय कहाँ था, तो बेलूर में था, कलकत्ता के। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें आपको examination में देखने को अक्सर मिल जाएंगी, पीवाईक्यू करेंगे तो। मिशन का नामकरण किसके नाम पर किया, तो रामकृष्ण परमहंस के नाम पर किया था, आपको ये पता है। ये उन्नीसवीं सदी का अंतिम महान और धार्मिक सामाजिक आंदोलन था। इसकी विशेषता थी कि जो भी पश्चिमी कल्चर है और पूर्वी कल्चर है, या इसको आधुनिक और पश्चिमी दोनों कह सकते हैं, मतलब वेस्टर्न और इंडियन कल्चर, इन दोनों शक्तियों का इसमें समन्वयन आप देखेंगे। ठीक है, रामकृष्ण मिशन का उद्देश्य था कि धार्मिक और सामाजिक सुधार करना, लेकिन भारत की प्राचीन संस्कृति से प्रेरणा ग्रहण करना, कि धार्मिक और सामाजिक सुधार तो करना है कि जो भी कुरीतियां हैं उनको हटाना है, लेकिन भारत का जो प्राचीन आदर्श है, प्राचीन संस्कृति है, उससे क्या करेगा, प्रेरणा ग्रहण करेगा। शुद्ध वेदांत के सिद्धांत को भी अपना आदर्श मानता है, तो ये पॉइंट याद रखना है पहला। और दूसरा याद रखना है कि इसका लक्ष्य है मनुष्य के भीतर की उच्चतम आध्यात्मिकता का विकास करना। ठीक है, एक कहानी है स्वामी विवेकानंद के बारे में कि रामकृष्ण परमहंस ने उनको क्या सिखाया था। वो काली जी के भक्त हुआ करते थे रामकृष्ण परमहंस, तो स्वामी विवेकानंद को सिखाए थे कि किस तरह से आप ध्यान करके, ठीक है, अपने चित्त को बाहर ले जा सकते हैं। मतलब ऐसा समझ लो कि जो भी पृथ्वी का ओजमंडल है इससे बाहर लेके चले जाओ, इतना ज़्यादा ध्यान कर लो। ठीक है, तो ये सारा ज्ञान जो भी मतलब स्वामी विवेकानंद को हुआ, हालांकि बचपन से ही बहुत ज़्यादा कुशाग्र थे, लेकिन गुरु का ज्ञान जरूरी होता है। जैसे गुरु क्या देता है, गुरु कुछ नहीं देता है। ऐसा नहीं कि गुरु को, जैसे मैं अभी भी देखता हूँ बहुत सारे कमेंट्स, भद्दे कमेंट्स भी आते हैं हम लोगों पे, लेकिन गुरु क्या देता है, गुरु केवल डायरेक्शन देता है। डायरेक्शन देने का काम गुरु का होता है। और सच बता रहा हूँ, जिसके पास डायरेक्शन नहीं है वो कहीं नहीं जा सकता। तो इसीलिए गुरु को लोग महत्व इसलिए देते थे पहले, क्योंकि गुरु डायरेक्शन देता था कि ऐसे पढ़िए, ऐसे करिए, ये तरीका है। ठीक, तो उनको जो है स्वामी विवेकानंद को ज्ञान देने वाले, बेसिकली डायरेक्शन देने वाले कौन थे, तो रामकृष्ण परमहंस थे। फिर आता है मिशन की दूसरी विशेषता थी कि सभी धर्मों की सच्चाई में विश्वास, कि कोई भी धर्म जो है गलत बातें नहीं सिखाता, चाहे आप कुरान पढ़ लो मुसलमानों का, या फिर क्रिश्चियनिटी का बाइबल पढ़ लो, या फिर हमारे कोई भी ग्रंथ पढ़ लो, अगर आप सच में पढ़ रहे हो, तटस्थ होकर पढ़ रहे हो, ये नहीं कि अब क्रिश्चियनिटी का बाइबल उठाया तो बिल्कुल दिमाग लगा लिया नहीं इसमें कुछ ऐसी चीज़ें दी हुई होंगी। सबका अपना एक कल्चर है, जो लोग जहाँ के स्थानीय निवासी हैं वहाँ का एक कल्चर है, ठीक है। तो अगर उस हिसाब से किसी भी ग्रंथ को पढ़ना शुरू करोगे तो आप देखोगे कि सब धर्म जो है या ग्रंथ जो है वो आपको लोगों पे दया करना, अच्छी बातें, मोरल चीज़ें, नैतिक शिक्षा, इससे रिलेटेड बातें, अच्छी बातें बताई जाती हैं। चलिए, आज थोड़ी आवाज़ धीरे आ रही होगी, माइक में थोड़ा सा इशू है, एडजस्ट कर लीजिएगा आज। नेक्स्ट लेक्चर से माइक अच्छा तेज़ी से आवाज़ करेगा, मतलब कि ठीक करा लूँगा मैं। स्वामी विवेकानंद कहते हैं कि सभी विभिन्न धार्मिक विचार एक ही मंजिल तक पहुँचने के केवल विभिन्न रास्ते हैं। तो ये भी बात याद रखिएगा कि कौन कहता है कि सभी विभिन्न धार्मिक विचार एक ही मंजिल तक पहुँचने के विभिन्न रास्ते हैं, तो स्वामी विवेकानंद जी कहते हैं। फिर शारदा मणि मुखोपाध्याय का नाम आता है, जो कि शारदा देवी से नाम से जानी जाती हैं और रामकृष्ण परमहंस के साथ इनका विवाह हुआ था, ठीक है। कितने वर्ष की थी? पाँच वर्ष की थी वो, ठीक है। मतलब तेईस वर्ष के रामकृष्ण परमहंस थे और पाँच वर्ष की शारदा देवी या शारदा मणि मुखोपाध्याय थी जिनसे उनका विवाह हुआ था। तो कभी कभार उनका नाम भी पूछा जाता है। स्वामी दयानंद सरस्वती की बात स्टार्ट होती है तो नाम था बचपन का इनके मूल शंकर, ठीक है। इनके बारे में एक कहानी है कि इन्होंने देखा कि भगवान शिव पर जो है चूहे चढ़ रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि जो भगवान स्वयं की रक्षा नहीं कर सकते चूहों से, वो हमारी रक्षा क्या करेंगे, ठीक है। तो बचपन में इनके ऊपर एक इस तरह से दिमाग में जो छाप पड़ी, उसके कारण इन्होंने मूर्ति पूजा का हमेशा विरोध किया। कहाँ पैदा हुए? तो गुजरात में पैदा हुए, काठियावाड़ क्षेत्र में जो मोरबी रियासत है वहाँ पर, और ब्राह्मण कुल में पैदा हुए थे। इनके जो स्वामी, उनका नाम कभी कभी पूछता है कि इनके जो गुरु हैं उनका नाम है स्वामी विरजानंद, ठीक है। और उनसे वेदों की शुद्ध अर्थ, वैदिक धर्म के प्रति अगाध श्रद्धा प्राप्त करते हैं। और अठारह सौ सड़सठ में पाखंड खंडनी पताका लहराई, यानी कि पाखंड खंडनी अगर पूछता है कि पाखंड को तोड़ने वाला जो पताका है वो कौन लहराया, तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने लहराया। बुक लिखते हैं सत्यार्थ प्रकाश, ठीक है, और उसमें पाखंड का खंडन करते हैं, वेद भाष्य भूमिका, अन्य रचनाएं हैं उनकी, ऋग्वेद भाष्य, अद्वैत मत खंडन, पंच महायज्ञ विधि तथा वल्लभाचार्य मत खंडन इत्यादि चीज़ें जो है इन्होंने लिख रखी हैं। तो ये भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। हालांकि सत्यार्थ प्रकाश और वेद भाष्य भूमिका के बारे में सबसे ज़्यादा पूछता है, ठीक है ना। तो ये दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, सत्यार्थ प्रकाश और वेद भाष्य भूमिका, इनके दोनों के बारे में पूछता है कि किसने लिखा है, तो दयानंद सरस्वती जी ने लिखा हुआ है। इन्होंने कहा था कि अच्छा शासन स्वशासन का स्थापन नहीं है।
ठीक है, कि अच्छा शासन अगर कर रहे हो तो इसका ये मतलब नहीं है कि स्वशासन को रिप्लेस कर देगा, मतलब जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट होती है उसको किसी और का अच्छा शासन रिप्लेस नहीं कर सकता, वो उसकी वैल्यू अपनी जगह है। मूल शंकर ने 1875 में आर्य समाज की स्थापना की थी, ठीक है, और मुख्य उद्देश्य था कि प्राचीन वैदिक धर्म को की शुद्ध रूप से पुनः स्थापन करना, ठीक है। इन्होंने आर्य समाज का एक मुख्यालय लाहौर में भी स्थापित हुआ, उसके बाद जो है आर्य समाज का अधिक प्रचार स्टार्ट हुआ, ठीक है। और आर्य समाज आंदोलन का प्रायः जो प्रसार हुआ वो पाश्चात्य प्रभावों की प्रतिक्रिया के रूप में हुआ, ठीक है। शुद्ध वैदिक परंपरा में विश्वास करते थे और पुनः वेदों की ओर लौटो, ऐसा नारा किसने दिया, examination में आपको पूछा जाता है। तो पुनः वेदों की ओर लौटो या वेदों की ओर लौटो का नारा स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया। किसके किसके विरोधी थे? तो मूर्ति पूजा के विरोधी थे, बहुदेववाद के विरोधी थे, अवतार को नहीं मानते थे, पशु बलि, तंत्र मंत्र, झूठे कर्मकांडों को स्वीकार नहीं करते थे कि पशु बलि दे दो बड़ी अच्छी बात है, देवी खुश हो जाएंगी, तो ये सब बेवकूफ़ी भरी बातें मानते थे, ठीक है। अवतार नहीं मानते थे कि ये उनके अवतार हैं, वो राम के अवतार हैं, वो उनके कृष्ण के अवतार हैं, ये चीज़ें नहीं मानते थे। बहुदेववाद नहीं मानते थे कि बत्तीस ठो देवता बना लिए हो, ये मानते थे कि एक ही सत्ता है, वेदों की ओर लौटो, वेदों से सीखो चीज़ें, ठीक है। मूर्ति पूजा में मैंने आपको एक कहानी सुनाई थी कि भाई शंकर जी के ऊपर जो है चूहे चढ़ रहे थे तो कहे कि उन्हीं की खुद की रक्षा नहीं कर पा रहे हैं, तो इस तरह से इनके बारे में भी कुछ कुछ चीज़ें बताई गई हैं। मैंने एक पॉइंट और आपको बताया था कि भारत का मार्टिन लूथर किंग इनको कहा जाता है, ठीक है। सबसे पहले इन्होंने आर्य समाज का नियम और सिद्धांत बम्बई में गठित किया। आर्य समाज दो गुट में बाद में बढ़ जाता है। एक गुट जो है वेस्टर्न जो भी शिक्षा है उसका समर्थक था और दूसरा जो है विरोधी था, ठीक है। तो जो कभी-कभी पूछता है कि जो आर्य समाज आपका बढ़ रहा है उसमें जो पाश्चात्य शिक्षा के विरोधी हैं वो कौन है, तो स्वामी श्रद्धानंद है, लेखराज है और मुंशी राम प्रमुख है। ये लोग क्या करते हैं, 1902 में गुरुकुल की स्थापना करते हैं। तो याद रखिएगा गुरुकुल की स्थापना का मतलब क्या है, गुरुकुल का मतलब हो गया कि थोड़ा सा अपने कल्चर को लेकर के आगे बढ़ने, यानी कि पाश्चात्य शिक्षा के विरोधी हैं। कौन कौन है, श्रद्धानंद है, लेखराज और मुंशीराम। फिर पाश्चात्य शिक्षा के समर्थक कौन है, जैसे लाला लाजपत राय हो गए और हंसराज, ये लोग थे। इन लोगों ने दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज, जिसको आप DAV के नाम से जानते होगे, इसकी स्थापना की, ठीक है। तो DAV कॉलेजेस अभी भी चलते हैं। सर्वप्रथम दयानंद सरस्वती ने स्वराज शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकार किया। तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन मिलता है इसमें, आ, कई जगह आपको कई सारी चीज़ें मिलेंगी। अभी फिलहाल इसमें ये दिया हुआ है तो आप इसको स्वराज शब्द का प्रयोग में अगर ऑप्शन में रहता है स्वामी दयानंद सरस्वती तो आप लगा सकते हैं, ठीक है। फिर आता है आत्माराम पांडुरंग का, सीधे इनकी जो संस्था है उनके बारे में पूछता है तो प्रार्थना समाज की स्थापना करते हैं बम्बई में अठारह सौ सड़सठ में, 1867 में इस्टेब्लिश प्रार्थना समाज। तो आत्माराम पांडुरंग डायरेक्टली नाम याद रख लो, सीधा क्वेश्चन यही पूछता है कि प्रार्थना समाज आत्माराम पांडुरंग, बस इतनी चीज़ें ही पूछती हैं। गोविंद रानाडे इस संस्था से जुड़ते हैं दो साल बाद, तो दोनों लोग का नाम अगर देता है या एक व्यक्ति का नाम दिया है तो दोनों लोग का नाम याद कर लो कि दो साल के अंतर पर इन लोगों ने ज्वाइन किया। इसका उद्देश्य क्या था कि जैसे जो भी जाति प्रथा है उसका विरोध कर देंगे, स्त्री पुरुष की विवाह जो कम आयु में हो रही है उसका विरोध कर रहे थे या उसकी आयु बढ़ाने की बात कर रहे थे। विधवा विवाह करेंगे, जो भी विधवा हैं उनका फिर से विवाह होना चाहिए, स्त्री शिक्षा को प्रोत्साहित दे रहे थे। रानाडे का उल्लेख होता है कि पश्चिमी भारत में सांस्कृतिक पुनर्जागरण के अग्रदूत के रूप में रानाडे को जाना जाता है, ठीक है। जो भी वेस्टर्न इंडिया है उसमें सांस्कृतिक पुनर्जागरण, एक चूँकि मुंबई के हैं ना, तो एक तरह से पश्चिम क्षेत्र के हैं, तो पश्चिमी भारत में इस तरह से याद कर लीजिए। फिर डायरेक्टली क्वेश्चन पूछता है कि देव समाज की स्थापना कौन की, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, तो याद कर लो शिवनारायण अग्निहोत्री, ठीक है ना। देव समाज शिवनारायण अग्निहोत्री, ठीक है ना, ठीक, देव समाज और शिवनारायण अग्निहोत्री, तो डी एस ए करके याद कर सकते हैं, और ये ब्रह्म समाज से ही प्रेरित थे। फिर इन्होंने एक बुक लिखी है देवशास्त्र, कम पूछता है, जान सकते हैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए। क्वेश्चन क्या पूछता है कि सत्य शोधक समाज की स्थापना कौन किया, तो ज्योतिबा फूले की, ठीक है, और कब की, तो अठारह सौ तिहत्तर में की, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें पूछी जाती हैं। पहला तो सत्य शोधक समाज की स्थापना कौन किया, तो ज्योतिबा फूले की, और कब किया, तो अठारह सौ तिहत्तर में किया, ठीक है। कब जन्म हुआ था, माली के घर में जन्म हुआ था। बेसिकली जो इनका है कि गैर ब्राह्मण आंदोलन को संचालन किया, यानी कि ब्राह्मणों के विरुद्ध जो भी पाखंड पाखंडी ब्राह्मण है, ठीक है ना, उनके विरुद्ध जो है निम्न जातियों की रक्षा के लिए इन्होंने चलाया था अपना आंदोलन। फिर आता है राधा के राधाकांत देव का नाम। 1830 में इन्होंने बंगाल में धर्म सभा की स्थापना किया, सामाजिक धार्मिक सुधारों का विरोध किया, ठीक है, और रूढ़िवादिता का समर्थन किया। तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि वो उल्टा काम कर रहे थे राधाकांत देव महोदय, ठीक है, राजा राधाकांत देव। फिर राधा स्वामी सत्संग आंदोलन, ये कहीं कहीं आप देखते भी होंगे राधा स्वामी सत्संग, तो उसका जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ है अठारह सौ इकसठ में आगरा के एक बैंकर या महाजन है तुलसीराम, जिनको शिवदयाल साहब के नाम से भी जाना जा रहा है, या इनका नाम स्वामी जी महाराज भी है, तो उस नाम से भी लोकप्रिय हैं। इन्होंने ही किया था राधा स्वामी सत्संग की स्थापना। ये कहते थे कि एक ही परमेश्वर है और गुरु की महत्ता में विश्वास करते थे, जो गुरु होता है उसकी महत्ता में विश्वास करते थे, और सत्संग और साधारण सामाजिक जीवन में व्यतीत करने का इनका विश्वास था, ठीक है। फिर समाज सुधारक है महाराष्ट्र के एक, जिनका नाम है गोपाल हरि देशमुख। डायरेक्टली पूछता है कि किस नाम से जाना जाता है, तो लोक हितवादी के नाम से जाना जाता है गोपाल हरि देशमुख, ठीक है। जैसे आप कभी नाम सुने होंगे इनका, जो सी आर चितरंजन दास है, ठीक है ना, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ इनका उपनाम क्या है, ठीक है ना, चितरंजन दास को उपनाम क्या देते थे, ठीक। तो जैसे इनको लोक हितवादी दिए हैं गोपाल हरि देशमुख को, उसी तरह चितरंजन दास को कुछ देते थे, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। गोपाल हरि 1880 में एक मतलब गवर्नर जनरल के काउंसिल के सदस्य भी रहे हैं और न्यायाधीश थे पेशे थे, ठीक है, ये भी पॉइंट याद रखना है। विधवा पुनर्विवाह हेतु प्रथम अभियान का नेतृत्व करते हैं कौन, विष्णु परशुराम शास्त्री पंडित, ठीक है। तो अभी विष्णु परशुराम शास्त्री पंडित के बारे में बात कर रहा है कि विधवा पुनर्विवाह हेतु एक अभियान का नेतृत्व कर रहे हैं और विडो रीमैरिज एसोसिएशन की स्थापना ये करते हैं और विधवा पुनर्विवाह आंदोलन भी ये चलाते हैं।
ठीक, फिर एक पारसी समाज सुधारक हैं जिनके बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है, जिनका नाम है बी एम मालाबारी या बहराम जी मालाबारी, ठीक है, उन्नीसवीं शताब्दी यानी कि अठारह सौ समथिंग के हैं। ये पारसी परिवार में होते हैं, बड़ौदा में जन्मे हैं। बाल विवाह के खिलाफ और विधवा विवाह के खिलाफ एक परिपत्र का संपादन करते हैं, मतलब दोनों का समर्थन कर रहे हैं कि बाल विवाह नहीं होना चाहिए और विधवा विवाह होना चाहिए, ठीक है। तो एक परिपत्र का संपादन कर रहे हैं और एज ऑफ कंसेंट जो कि अठारह सौ इक्यानवे में आया है, इन्हीं के प्रयासों से पारित हुआ, तो पारित कराने में इनका भी बहुत योगदान है। फिर आते हैं एम जी रानाडे और रघुनाथ राव, इन दोनों ने मिलकर के अठारह सौ सत्तासी में भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन अठारह सौ पचासी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के बाद जो है स्टेब्लिश किया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जब आ गया है तो उसके दो वर्ष बाद एम जी रानाडे और रघुनाथ राव द्वारा भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन की स्थापना की गई है। उद्देश्य क्या है? उद्देश्य याद रख लिए, बहुविवाह, बाल विवाह और कुलीनवाद जैसी कुप्रथाओं का समापन करना। कुलीनवाद क्या होता है कि जैसे कुछ लोग जिनके पास अच्छे पैसे हैं या बड़े कुल से आते हैं, जैसे सपोज करो कि मोतीलाल नेहरू का लड़का है जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, तो मोतीलाल नेहरू के जो लड़के हैं जवाहरलाल नेहरू, वो एक कुलीन वर्ग के हो गए कि मोतीलाल नेहरू एक अच्छे लॉयर थे, बहुत सारे पैसे थे, तो उनका जो लड़का है वो कुलीन वर्ग में ही पैदा हुआ। जैसे आप इस चीज़ को ऐसे समझ सकते हो, नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी के बीच में डिफरेंस करके कुलीनवाद को समझ सकते हो। चलो फिर आता है दो एक्ट हैं डायरेक्टली examination में पूछे जाते हैं। पहला याद कर लो कि अठारह सौ पचास में आया था कास्ट डिसेबिलिटीज़ एक्ट, ठीक, बस इतने पॉइंट याद करना है कि अठारह सौ पचास में आया था कास्ट डिसेबिलिटीज़ एक्ट, ठीक है ना, डिसेबिलिटी को डिस लिख दिया है, डिसेबिलिटी, ठीक है ना, ये चीज़ लिखा हुआ है डिसेबिलिटी, ठीक है, आई ई एस भी लग जाएगा इसमें, एक सेकेंड, हाँ, डिसेबिलिटीज़ एक्ट। और दूसरा आता है आपका हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट, तो दोनों का ईयर पूछता है, बस ईयर ही इंपॉर्टेंट है, अगर नोट डाउन करना होगा या नोट्स बनाना होगा तो खुद से नोट्स बना लीजिएगा, ठीक। आज एक बहुत बढ़िया कमेंट आया है, क्या कमेंट आया मुझे नाम नहीं याद है, बट उस बच्चे ने कहा है कि सर मुझे अपने लिखे हुए चीज़, अपनी लिखी हुई चीज़ें अपने नोट्स से याद होता है, और इतना सच्चाई है ना इस बात में, ये बिल्कुल सही बात है। ये जो लोग पीडीएफ मांगते हैं ना, मैं उनकी बुराई नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, आप लोग पीडीएफ मांगते हो रिवीजन के लिए, अच्छी बात है, समय बचाते हो, लेकिन जो सच्चाई उसने बोली कि सर मुझे अपने नोट्स से याद होता है, ये बिल्कुल करेक्ट है। मैं कहता हूँ कि अगर पीडीएफ से रिवाइज़ कर लो ना, तो कुछ ब्लैंक पेजेस खरीदे रहा करो किसी भी कंपनी के, सादे पन्ने ए फोर वाले, उस पर लिखा करो, ठीक है, जितनी चीज़ें एक बार में याद आए सब लिख दिया करो, और लिखने के बाद उसको फेंक दिया करो। मतलब एक पेज उठाया, जितनी चीज़ें याद आए सब लिख दिया, और लिखने के बाद उठा के फेंक दिया उसको, दोबारा नहीं उसको पढ़ना है, फिर चीज़ें लिखनी है, ठीक है। करना ये है ना कि वो आपके मेमोरी में होना चाहिए, ये नहीं कि हर चीज़ के लिए बुक खोल लो। एक बारी उठाया, रिवीजन कैसे करते हैं बस वो बता रहा हूँ, last time revision, last time पंद्रह बीस दिन कैसे पढ़ना है। एक बारी पढ़ लिया, पढ़ने के बाद क्या किया, उठाया पेज, ऊपर हेडिंग डाला सामाजिक आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन, ठीक है। अब लिखना स्टार्ट किया, तो राजा राम मोहन राय का स्टार्ट किया तो अठारह सौ पंद्रह में राजा राम मोहन राय, राजा राजा को मैं लिख दो कि अकबर की टाइटल दिए। अठारह सौ तीस में जो सम्राट थे इंग्लैंड के, उनके दरबार में गए। क्यों गए? क्योंकि अकबर टू को जो टाइट जो पैसे मिल रहे थे पेंशन, उसको बढ़ाने के लिए गए। फिर अठारह सौ अट्ठाईस में आते हैं, ब्रह्म सभा की स्थापना करते हैं, बाद में ब्रह्म समाज हो जाता है, ठीक है, आगे चल के दो फाड़ हो जाता है। अठारह सौ उनतालीस में उनसे देवेंद्रनाथ टैगोर जो है प्रभावित होकर के तत्वबोधिनी सभा जो है स्थापना करते हैं। इस तरह से क्रमशः जितनी चीज़ें याद है, ठीक है, स्वामी विवेकानंद के बारे में आया, रामकृष्ण परमहंस के बारे में याद आया, दयानंद सरस्वती के बारे में याद आया, जो भी पॉइंट याद आ रहा है, महादेव रानाडे के बारे में याद आया, कुछ भी केशवचंद्र सेन के बारे में याद आया, सब लिख दो और लिखने के बाद उसको फाड़ के फेंक दो। एक बारी पढ़ लो फिर फेंक दो। क्यों? क्योंकि जब आप दो बार लिख दोगे इस तरह से खुद से सोच के, तो भाई साहब वो आपके दिमाग में घुस चुका होगा, ठीक है। जैसे मेमोरी कार्ड लगता है ना, नया नया डेटा रिप्लेस करके लगाते हैं, सेम वही मेमोरी कार्ड आपके दिमाग में चला गया और वो स्टोर हो गया फ़ोन मेमोरी में, ऐसा समझ लो, रोम रोम में चला गया। अब वो रैम में नहीं है, वो रोम रोम में चला गया। अब उसको कोई चाह के भी निकाल नहीं सकता। रिवीजन ऐसे करना है, ठीक है। चलो, तो दो एक्ट मैंने बता दिया। फिर कह रहा है सती निषेध रेगुलेशन जो लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में अठारह सौ उनतीस में आया, तो ये भी देख लीजिएगा। सत, सती निषेध या सती प्रथा पर रोक कब लगी? अठारह सौ उनतीस में लगी, विलियम बेंटिक थे उस समय। कलकत्ता में संस्कृत कॉलेज के आचार्य हैं ईश्वरचंद्र विद्यासागर, उन्होंने विधवा पुनर्विवाह के लिए एक अथक प्रयास किया। काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है, सोम प्रकाश इन्हीं की रचना है, ठीक है, ढाका प्रकाश भी इन्हीं की है। इन्होंने प्रमाणित इन्होंने यह प्रमाणित करने का प्रयास किया कि वेदों में विधवा विवाह को मान्यता दी गई है, कि विधवाओं का विवाह हो सकता है, ऐसा मान्यता वेदों में भी दी गई है, ठीक है। तो इन्होंने रेफरेंस दिया वहाँ से, और इनके जो भी प्रयास थे उससे 26 जुलाई अठारह सौ छप्पन को हिंदुआ हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट जो है 26 जुलाई अठारह सौ छप्पन को, ईयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। इन्हीं के प्रयास से जो है स्टार्ट हुआ, यानी कि पारित हुआ। राजा राममोहन राय ने सती प्रथा का प्रबल विरोध किया था, ये तो सबको पता होगा, और इन्हीं के प्रयास से अठारह सौ उनतीस का जो सत्रहवां नियम है उसके अनुसार विधवाओं को जीवित जलाना बंद कर दिया गया। देखिए होता क्या था, सती प्रथा के बारे में बहुत लोग जानते होंगे, बहुत लोग एक्चुअल रियलिटी नहीं जानते। सती प्रथा एक कुरीति थी। ये मानते थे कि जैसे किसी का पति मर गया, किसी भी एज में मर गया, तो जो विधवा है वो अब उतनी सुरक्षित है नहीं, समाज में निकल नहीं सकती, समाज में उसके साथ कुछ दुष्कर्म हो सकता है, या कोई अगर दूर का संबंधी है तो वो भी कहीं गलत जगह फ़ायदा उठा सकता है। तो ऐसी स्थिति में क्या करते थे कि जब किसी का पति मर जाता था, तो इसीलिए जैसे अभी भी आप ये चीज़ देखेंगे ना, तो मैं इसका एक, एक अभी लाइव एग्जांपल आपको बता रहा हूँ। कभी भी किसी भी महिला से पूछोगे ना, जो भी आज फिफ्टी ईयर्स की एज ग्रुप में होगी या इवन लेस देन फिफ्टी, वो आपको कहेगी कि कभी भी मरना तो हम सुहागन मरना पसंद करेंगे। कभी भी किसी से पूछ लो, अगर कुछ लड़कियां देख रही हैं तो अपनी माताओं से पूछें, कुछ लड़के देख रहे हैं तो वो भी अपनी माताओं, चाची, भाभी जो भी हैं उनसे पूछ लें कि औरतें हमेशा ये चाहती हैं कि हम सुहागन मरे। क्यों सुहागन मरे, पता है क्या है? ये एक माइंडसेट है दोस्तों। माइंडसेट क्या है कि क्या करते थे कि जब किसी औरत का पति मर गया 1828 से पहले, तो क्या करते थे उसको चेयर पे बैठाते थे या ज़बरदस्ती चिता पे लेटाते थे, कुछ पिला करके या बिना पिलाए, दोनों चीज़ें होती थी। अफीम पिला देते थे ज़्यादा सारा, अफीम पिला देते थे, चिता पे बैठाते थे या लिटा देते थे और बांध देते थे, ठीक है, या चेयर पे बैठाते थे, बांध देते थे और चिता के ऊपर ले जाके रख देते थे, ठीक है। तो ये जो सिस्टम था ना, ये एक दिन में नहीं आया। हमारे वैदिक कल्चर में ऐसा कुछ नहीं था। धीरे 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 चीज़ें ट्रांसफॉर्म होती गई। जैसे आज किसी को ट्रोल करना एक फैशन बन गया है, पहले ट्रोल करने पर बुरा माना जाता था, आज अगर ट्रोल करोगे तो वो फैशन है कि आपको पैसे मिल रहे हैं। इसी तरह से यही अगर कल्चर चलता रहा तो किसी को खून कर दोगे वो भी एक फैशन हो जाएगा कि पैसे मिल रहे हैं, ठीक है। मतलब एक बात बस बता रहा हूँ कि धीरे धीरे जिस तरह से ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है ना, उसको अगर युवा नहीं अपोज करेगा अपने ब्रेन से, तो ये जो सेलफोन और इस तरह की दुनिया है, ये आपको जो भी शॉर्ट्स, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। तो चलिए बहुत भ्रमित नहीं होना, बस ये जानिए कि कैसे होता था विधवा को जैसे जला देते थे, ठीक है। तो न्यायालय के द्वारा जो है आज्ञा दी गई और दोषी को दंडित करने का प्रावधान बनाया गया। लॉर्ड एलनबरो के काल में अठारह में एक्ट पाँच में गुलामी यानी कि दासता को गैरकानूनी बना दिया गया कि भाई किसी को गुलाम रख लिया, ठीक है। तो अठारह के एक्ट पाँच में जो भी गुलामी है उसको भी गैरकानूनी बना दिया गया है। लॉर्ड एलनबरो का समय चल रहा था। केशव चंद्र सेन अठारह सौ बहत्तर में नेटिव मैरिज एक्ट बहुत बार पूछा हुआ है, बहुत बार पूछा हुआ है, ठीक है, याद कर लो इसको कि नेटिव मैरिज एक्ट अठारह सौ बहत्तर में आया, ये पूछता है। नेटिव मैरिज एक्ट कब आया ये पूछता है, किसके सहयोग से आया या पारित करने में किसकी भूमिका थी, तो केशव चंद्र सेन की थी, ठीक है। इसमें क्या किया गया, नेटिव मैरिज एक्ट में न्यूनतम आयु भी पूछता है कि नेटिव मैरिज एक्ट में न्यूनतम आयु जो है लड़कियों की कितनी थी, चौदह वर्ष, और लड़कों की कितनी थी, अट्ठारह। तो ऐसे लिख लेना native marriage act Keshav Chandra Sen, ठीक है ना, चौदह और अट्ठारह, इतने से समझ ही जाओगे। एनएम में यानी कि नेटिव मैरिज एक्ट जो अठारह सौ बहत्तर का है वो केशव चंद्र सेन के प्रयासों से आया और चौदह साल अट्ठारह साल इसमें क्रमशः लड़कियों और लड़कों की एज रखी गई। इसे ब्रह्म विवाह अधिनियम भी कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक पॉइंट और नोट कर सकते हैं। चलिए अठारह सौ उन्नीस सौ उनतीस में अजमेर निवासी और न्यायाधीश हैं डॉक्टर हरविलास शारदा के प्रश्न से जो है शारदा एक्ट आता है, ठीक है। ये चीज़ याद रखनी है, अठारह सौ उन्नीस सौ उनतीस, सॉरी उन्नीस सौ उनतीस, ठीक है। शारदा एक्ट आता है क्या, बाल विवाह निषेध, कि बाल विवाह नहीं कर सकते भाई। जो आपका रामकृष्ण परमहंस थे उनकी पत्नी जो शारदा देवी थी वो कितने साल की थी, पाँच ही साल की थी, और वो कितने साल के थे, उनतीस साल के, तो इस तरह विवाह थोड़े होता है। तो उसके लिए बाल विवाह निषेध कानून भी आ गया। इस अधिनियम के द्वारा क्या होता था कि लड़कियों के विवाह की न्यूनतम सीमा चौदह वर्ष और लड़कों की अठारह वर्ष निर्धारित की गई। एक बात और बता रहा हूँ कि बाल विवाह में चक्कर क्या है। बाल विवाह मान लीजिए चौदह पंद्रह साल की लड़की है, कर दिया आप बाल विवाह, उसका शरीर उतना डेवलप नहीं है कि वो मतलब बच्चे पैदा कर पाए। लेकिन अगर इन केस बच्चे आते हैं, ठीक है, तो प्रॉब्लम ये होती है कि शरीर जब उस चीज़ को बियर नहीं करेगा तो एक ही व्यक्ति बचेगा, चाहे बच्चा बच गया या जच्चा बच गया, ठीक है। तो इससे क्या है कि आ, मतलब एक तो गलत काम कर रहे हो, फिर जिसके साथ गलत काम हो रहा है यानी कि जिसके विवाह हो रहा है उसकी जान भी चली जा रही है। तो ये चीज़ें ठीक नहीं है कि अगर कोई बच गया बच गया, नहीं बचा तो मर गया, ठीक है। तो ऐसे थोड़े होता है कि फिर वो दूसरी शादी कर ले, फिर तीसरी कर लिए, ऐसा नहीं होता। तो इसलिए ये एक्ट आया था, नाम याद रखिएगा, शारदा एक्ट के नाम से पूछता है। फिर थियोसोफी आती है, थियोसोफिकल सोसाइटी, मैंने कल भी पूछा था कि किसके द्वारा आई, तो दो लोग हैं, ब्ला ब्लावेटस्की लिखा हुआ है, ठीक है, और दूसरी है कर्नल अल्काट। तो मैडम ब्लावेटस्की और कर्नल अल्काट के सहयोग से रूसी महिला और अमेरिकी सैन्य अधिकारी के सहयोग से आई हुई है ये, ठीक है। और इसमें विलियम क्वान जज और अन्य भी लिखा हुआ है, तो इनका भी नाम याद कर लो यार, पता चले इन्हीं का नाम पूछते हैं। तो विलियम क्वान जज जो है वो भी रिलेटेड है, अठारह सौ पचहत्तर में आया था थियोसोफी, ठीक। थियोसोफिकल सोसाइटी कहाँ स्थापना हुई थी, तो न्यूयॉर्क में हुई थी, ये भी याद रखना, ठीक है ना, जहाँ का लड़का था वहाँ स्थापना हुई थी, ठीक। सोसाइटी के संस्थापक अठारह सौ बयासी में मद्रास के पास अड्यार नामक स्थान पर सोसाइटी का मुख्यालय स्थापित किया गया, ठीक है, जो बाद में अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय भी बन गया। एक सेकेंड, अच्छा, बेसिक जो हुआ था स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में, वो हुआ था आपका न्यूयॉर्क में, लेकिन सोसाइटी के संस्थापक अठारह सौ बयासी मतलब मद्रास के अड्यार में भी इसकी स्थापना करते हैं और अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय भी बना देते हैं। एनी बेसेंट जो है ये आपका आयरलैंड की महिला है, इसकी सदस्य बनती है और भारत आकर सोसाइटी के लिए सबसे सक्रिय भूमिका निभाना शुरू कर दिया इन्होंने। एनी बेसेंट ने प्राचीन हिंदू धर्म को विश्व के आध्यात्मिक गूढ़ एवं आध्यात्मिक धर्म बताया, कहा कि भाई हिंदू धर्म जो है बहुत ही गूढ़ है, इसके बारे में जानना चाहिए, बहुत ही पवित्र धर्म है। थियोसोफी या ब्रह्म विद्या, थियोसोफी क्या कहते हैं, ब्रह्म विद्या कहते हैं। हिंदू धर्म के आध्यात्मिक दर्शन, कर्म सिद्धांत और आत्मा के पुनर्जन्म के सिद्धांत का समर्थन करती है, ये पॉइंट याद रखिएगा। ऑप्शन क्वेश्चन दे देगा आपको कि थियोसोफी पुनर्जन्म के सिद्धांत को मान्यता नहीं देता है, ठीक है, लेकिन वो देता है, तो याद रखिएगा इस तरह के प्रश्न अगर पूछते हैं। कह देगा कर्म सिद्धांत को मान्यता नहीं देता है, लेकिन देता है, ठीक। एनी बेसेंट जो है को भारतीय लोग जो है जोड़ सके, आपको पता है कि इनके साथ तिलक मिल करके होम रूल लीग जो है चला रहे थे। रानाडे के शिष्य हैं गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। 1905 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना करते हैं। Examination में पूछा हुआ क्वेश्चन है, याद रखेंगे, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी 1905। गोपाल कृष्ण गोखले कांग्रेस के इक्कीसवें अधिवेशन 1905 में बनारस में जो हुआ था उसकी अध्यक्षता करते हैं। राजनीतिक गुरु किसके थे, तो महात्मा गांधी के पॉलिटिकल गुरु थे। 1910 के उपरांत ज्योतिबा फुले के विचारों से प्रेरित होते हैं मुकुंदराव पाटिल और शंकरराव जाधव, और एक ब्राह्मण विरोधी प्रबल कांग्रेस विरोधी बहुजन समाज की स्थापना करते हैं, ठीक है। तो ऐसे याद रख लीजिए कि ज्योतिबा फुले जो हैं, जो कि जो भी कट्टर पंथ ब्राह्मणवादी हैं या पाखंडी ब्राह्मण हैं, उनके विरुद्ध जो है एक गैर ब्राह्मण का ऑर्गेनाइजेशन बना करके विरोध करते हैं, ठीक है।
और उन्हीं के विचारों से प्रभावित होते हैं दो लोग, मुकुंद राव पाटिल और शंकर राव जाधव। ब्राह्मण विरोधी, ये भी प्रबल कांग्रेस विरोधी एक बहुजन समाज की स्थापना करते हैं 1910 के बाद। फिर नडारो हैं। नडार कौन है? ये मंदिर में प्रवेश के अधिकार की मांग की संस्तुति करते हैं और उन अठारह सौ निन्यानवे में तिरुनेलवेली के भयंकर दंगे से संबंधित है, ठीक है, नडार जो है। छुआछूत उन्मूलन के लिए आयोजित एक सम्मेलन में तिलक कहते हैं कि यदि भगवान भी छुआछूत को बर्दाश्त करे तो मैं भगवान को नहीं मानूंगा। मतलब तिलक भी कहते हैं कि छुआछूत भाई कोई चीज़ है ये सब, कि जब सब लोग समान पैदा हुए तो छुआछूत कैसे बना दिया गया। यहाँ पर तिलक को लोग प्रायः लोकमान्य की उपाधि देते हैं और भारत का बेताज बादशाह भी कहते हैं, ठीक है। तो बेताज बादशाह किसको कहा जाता है? तो लोकमान्य तिलक को कहा जाता है। दारुल उलूम जो कि देवबंद के संस्थापक सदस्यों में मौलाना हुसैन का नाम आता है। दारुल उलूम देवबंद की स्थापना अठारह सौ छाछठ में हुई थी। तो इतनी चीज़ें हमने पढ़ लिया। कल हम लोग दो तीन टॉपिक पढ़ेंगे, जिसमें से कांग्रेस से पहले जो राजनीतिक संस्थाएं हैं वो स्थापित हुई उनके बारे में पढ़ लेंगे। उसके बाद हम लोग पढ़ लेंगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में, जितनी भी चीज़ें रिलेटेड होंगी वो पढ़ लेंगे, ठीक है। और अगर समय बचता है तो इसमें कोई एक टॉपिक नरम दल गरम दल, जो कांग्रेस में दो पार्ट होता है उन्नीस सौ छः में, ठीक है, उसको भी हम लोग पढ़ लेंगे, ठीक है। चलिए, तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आप लोगों को लेक्चर ठीक लग रहा होगा और साथ में आप लोग रिवाइज भी कर रहे होंगे, ठीक है। चलिए, आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।